नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल। कैसे हैं प्रभु? डिफेंडर्स की बात कर ली, फिर रेडर्स की बात कर ली, अब बात करूंगा allrounders की। सीजन 11 में 12 की 12 टीम्स के पास allrounders कौन है? एक तो वो जो ऑलराउंडर कैटेगरी में गए ऑक्शन में, या वो जो हैं तो रेडर्स और डिफेंडर्स की सूची में लेकिन हैं practically allrounders. Again pro, pro max और प्रो मैक्स अल्ट्रा, इन तीन पैमानों पे मैंने इन टीम्स के allrounders को ये छोटी सी रेटिंग देने की कोशिश की है। लेकिन सिर्फ allrounders का होना ही किसी टीम के बेहतर होने का कोई पैमाना नहीं है, ये हम सब जानते हैं। तो आइए विस्तार से बात करते हैं कि 12 की 12 टीम्स के पास ऑलराउंडर कैसे हैं। सबसे पहले अगेन अल्फाबेटिकली बी से शुरू करेंगे और यू तक हम जाएंगे। बंगाल वॉरियर्स से शुरू करता हूं। सागर कुमार इकलौते मुझे ऑलराउंडर मिले जो allrounders की सूची में आए थे। रेडर्स देख लिए, डिफेंडर देख लिए, कोई एज सच ऑलराउंडर उनके पास है नहीं। सागर कुमार हैं, एक मैच खेले हैं सीजन 9 में और वहां आपने 7 पॉइंट लिए थे, सातों के सातों डिफेंस में थे। इसके अतिरिक्त टीम में और कोई ऑलराउंडर नहीं है, तो इनको मैं मान रहा हूं कि ये प्रो लेवल की ऑलराउंड टीम है। अगेन बहुत ज़्यादा इसको डीपली देखने की ज़रूरत नहीं है कि इस टीम के पास अच्छा ऑलराउंडर है या नहीं है, या किसी टीम के पास अगर बहुत प्रो मैक्स अल्ट्रा लेवल के ऑलराउंडर हैं तो उनका खतरनाक होना कोई पैमाना नहीं है। लेकिन ये हम सब जानते हैं कि अगर allrounders हैं और अच्छे वाले हैं, वो बहुत बड़ा फ़र्क पैदा कर सकते हैं। तो बंगाल में फ़र्क पैदा करने वाले ऑलराउंडर नहीं हैं, रेडर हैं, डिफेंडर कमाल के हैं। इसके लिए पिछले दोनों एपिसोड देख लीजिए। नंबर 2, बेंगलुरु बुल्स। आपके पास नितिन रावल हैं। वो नितिन रावल जो काफ़ी पुराने चावल हो चुके हैं, जयपुर पिंक पैंथर से अपना सफ़र शुरू किया था, हरियाणा में रहे, अब बुल्स में आ गए हैं। मुख्यतः लेफ्ट कॉर्नर खेलते हैं, लेकिन लेफ्ट से रेड करने की भी कुव्वत रखते हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि इनका ज़्यादा इस्तेमाल डिफेंस में होगा, मेनली लेफ्ट कॉर्नर ही खेलेंगे, रेडिंग में शायद इस्तेमाल ना हो। इसके अलावा चंद्र नायक हैं। तो नितिन रावल आपके पास अनुभव लेकर आते हैं। चंद्र नायक युवा खिलाड़ी हैं, प्रो मैक्स मैं मानता हूं इनकी ऑलराउंड क्षमता। आगे आइए, दबंग दिल्ली। दबंग दिल्ली के पास 3-4 नाम हैं। ब्रिजिंदर चौधरी हैं जो एक बार जयपुर पिंक पैंथर्स में खेले थे, सीजन 8 खेले थे, 7 मैचेस में टोटल 28 पॉइंट लिए थे। और जो कबड्डी के नेशनल्स होते हैं उनमें 1-2 सीजन लगातार इन्होंने कहर बरपा दिया था, इसीलिए ये जेपीपी में आए, यहां उतना बढ़िया काम नहीं कर पाए। और अगेन मतलब बात फनी है, लेकिन इनकी याद मुझे हमेशा आती है कि एक मैच में ये रेड करने गए, इन्होंने रिव्यू मांग लिया और कहा मैंने बोनस लिया है, और बोनस लाइन के पास भी नहीं गए थे, तो वो कभी-कभी प्रेशर में हो जाता है। But Bijendra Chaudhary welcome back, स्वागत आपका फिर से Prokabaddi में। आशीष हैं, सीजन 10 खेले थे हरियाणा स्टीलर्स के साथ और 44 पॉइंट लिए थे। सीजन 9 खेले थे यू मुंबा के साथ, 120 टोटल पॉइंट आए थे। सीजन आठ में हरियाणा के साथ थे और तकरीबन 80 पॉइंट थे। फिर नितिन पंवर आपके पास आते हैं, सीजन 10 खेले थे यूपी में, 15 पॉइंट आए थे। सीजन 9 भी यूपी में खेले थे, 4 पॉइंट आए थे। लेकिन आशीष का होना, विजेंद्र चौधरी ठीक है Prokabaddi का अनुभव नहीं है, लेकिन नेशनल लेवल कबड्डी तक काफी अच्छा खेलते आए हैं। प्रो मैक्स तक दबंग दिल्ली का रेडिंग डिपार्टमेंट भी मुझे जाता हुआ लग रहा है। आगे आइए, गुजरात जायंट्स, आपके पास ऑलराउंडर भर भर के रखे हुए हैं। सबसे पहले हैं मोइन। मोइन कौन? मोइन नबी बख्श। नबी बख्श उनका फैमिली नेम है, मोइन उनका पहला नाम है। हम हर किसी को रटा के रहेंगे। जैसे शादलू पहला नाम है, मोहम्मद रेजा फैमिली नेम है और चियाने गांव का नाम है। तो शादलू अगर ना दिखे, सिर्फ मोहम्मद रेजा चिया ने दिखे तो रिमाइंडर दे, दे दिया कीजिए। मोइन नबी बख्श सीजन 10 गुजरात के साथ थे, ज़्यादा अच्छा सीजन नहीं रहा, 28 पॉइंट। सीजन 9 आप पुनेरी पलटन में थे, 36 पॉइंट। सीजन 8 और सीजन 7 बंगाल के साथ थे, सीजन 8 में 108 पॉइंट, सीजन 7 में 122 पॉइंट। ये दो सीजन कमाल के थे। पुनेरी पलटन और गुजरात आते आते बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा। फिर जितेंद्र यादव हैं, सीजन 10 गुजरात के साथ खेले थे, 5 पॉइंट आए थे। बालाजी डी हैं, पिछले सीजन में गुजरात के साथ 16 पॉइंट, उससे पहले बंगाल के साथ 23 पॉइंट। लेकिन ये मुख्यतः डिफेंडर हैं जो ऑलराउंडर की कैटेगरी में आ गए हैं। फिर रोहन सिंह हैं, पिछले सीजन में 1 पॉइंट था। फिर आपके पास राज सोलंके हैं, ज़्यादा पॉइंट नहीं है। मोनू संधू आपने ले लिए, 55 नंबर जर्सी, आ, मेरे फेवरेट ऑलराउंडर्स में से एक। पटना से बेंगलुरु बुल्स गए और अब गुजरात आ गए। बेंगलुरु बुल्स के साथ ओके ओके प्रदर्शन था। मतलब मोनू संधू के अगर आप पिछले 4-5 सीजन ले लें, किसी भी सीजन में इन्होंने कोई 50 रेड 50 टैकल पॉइंट नहीं लिए। 7 रेड 12 पॉइंट, 14 रेड 22 पॉइंट, 13 रेड 11 पॉइंट। तो ये बड़े यूटिलिटी खिलाड़ी हैं। एक दो रेड पॉइंट लाएंगे, एक आधा टैकल करेंगे और एक दो असिस्ट दे देंगे। ये उस तरह के खिलाड़ी हैं। तो इन सारे खिलाड़ियों को मद्देनजर रखते हुए, क्योंकि मोनू और मोइन दोनों के दोनों अनुभव लेके आते हैं, प्रो मैक्स लेवल की मुझे अच्छी खासी इनकी ऑलराउंड एबिलिटी लग रही है टीम में। आगे चलिए, टीम नंबर 5 हरियाणा स्टीलर्स। ओह, इनके पास तो ऑलराउंडर की कैटेगरी में जाने वाले शादलू हैं, शादलू, मोहम्मद रेजा, चियाने। और ठीक है Prokabaddi में ज़्यादा रेड ना किया हो, लेकिन एशियन गेम्स का फाइनल हम सबने देखा है। हाथ खड़ा करो किसने नहीं देखा, और मुर्गा बनो, और मुझे उम्मीद है कोई मुर्गा नहीं बनेगा, सबने देखा होगा। एशियन गेम्स 2022 के फाइनल में ईरान के सबसे मेन रेडर शादलू थे भाई। यहां हम सब जानते हैं कि पिछले सीजन में 99 रेड पॉइंट थे और 99 टैकल पॉइंट थे और 27 रेड पॉइंट थे इनके पुनेरी पलटन के साथ, यानी पर मैच एक आधा रेड पॉइंट ये ला सकते हैं। फिर नवीन रावल हैं और साहिल हैं जिनके पास अनुभव नहीं है ज्यादा। अकेले शादलू जो Prokabaddi में ज्यादा रेड करते भी नहीं हैं, प्रो लेवल मैं मानता हूं हरियाणा की allround abilities decent, very decent allrounder हैं, लेकिन Prokabaddi में ज्यादा इनकी रेडिंग हमने देखी नहीं है।
आगे चलिए, बाहर कुछ स्पेशल दर्शक हमारे मौजूद हैं। जयपुर पिंक पैंथर्स, नीरज नरवाल आप ले आए भाई, बेहतरीन बेहतरीन ऑलराउंडर हैं। सीजन 10 में बेंगलुरु बुल्स के साथ थे, टोटल 32 पॉइंट। सीजन 9 में बेंगलुरु बुल्स के साथ थे, टोटल 115 पॉइंट। सीजन 8 दिल्ली के साथ थे, सैंतालीस पॉइंट। एक और ऑलराउंडर लेकर आए हैं आमिर वानी, मैंने इनका जिक्र पहले भी किया है। ये जम्मू कश्मीर से हैं, मुंबई की एक एकेडमी में ट्रेन करते हैं और जो मैंने इनकी वीडियोस देखे, ये तो दो तीन अलग अलग पोजीशन पे डिफेंस करना जानते हैं। एक अच्छे वेल बिल्ट खिलाड़ी हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि इस सीजन में जेपीपी इनको खेलने का मौका दे। साथ में विकास कंडोला हैं, मेन रेडर हैं, लेकिन सेकंड मैन से बहुत अच्छा सपोर्ट भी वो करते हैं। तो जेपीपी नीरज नरवाल के होने से, विकास कंडोला के अनुभव से और आमिर वानी के अग्रेशन से और उनकी मल्टी यूटिलिटी से प्रो मैक्स लेवल मैं जयपुर पिंक पैंथर्स को ऑलराउंड एबिलिटीज की रेटिंग दे रहा हूं। आगे चलते हैं, पीपी आ गई। पीपी से पटना पायरेट्स। एक तो आपके पास अंकित हैं, पिछला सीजन यहीं खेले थे, टोटल छियासठ पॉइंट थे, पर सारे थे डिफेंस में। बीके हैं आप ऑलराउंडर्स की कैटेगरी में, या हामिद नादर हैं, पिछले दो सीजन आप खेले थे तेलुगु टाइटंस में। तो ओवरऑल मुझे पटना का ऑलराउंड्स ऑलराउंडर्स का विभाग प्रो लेवल का ही लग रहा है, प्रो लेवल ब्रो। एक और पीपी पुनेरी पलटन, इनके पास हैं <laughs> ऑलराउंडर्स असलम, मोहित, आमिर नूरूजी, ये वो खिलाड़ी हैं जो ऑलराउंडर की कैटेगरी में जाते हैं ऑक्शन में या रिटेन किए जाते हैं। फिर आपके पास पंकज मोहिते हैं, फिर आपके पास स्काई शिंदे हैं, आकाश शिंदे हैं, तो कहने की ज़रूरत ही नहीं, इन सबकी परफॉर्मेंस आप सबने पिछले तीन सीजन में देख ली है। असलम मोहित दो लेजेंडरी ऑलराउंडर बनने जा रहे हैं। प्रो मैक्स अल्ट्रा, ये पहली टीम बनी है जिसके पास प्रो मैक्स अल्ट्रा लेवल के ऑलराउंडर्स हैं और यही पुनेरी पलटन की हमेशा सबसे बड़ी खूबी, सबसे बड़ी खासियत साबित होती है। पीपीपीपी के बाद अब टीटी और टीटी की बारी है। पहली टीटी है तमिल तलाईवाज, मोइन सफागी आपके पास हैं ईरान से, लेफ्ट के रेडर हैं, एशियन गेम्स 2022 वाली खेले थे, पहला सीजन आपके पास है, पहला सीजन खेल रहे हैं। तो एक ही ऑलराउंडर है ऑलराउंडर की कैटेगरी में, या नरेंद्र कंडोला और सचिन सेकंड मैन से बहुत अच्छा सपोर्ट देते हैं, पर रेटिंग ब्रो लेवल प्रो। अगली टीटी तेलुगु टाइटंस, पवन सहरावत की ऑक्शन ऑलराउंडर्स की कैटेगरी में होती है। एंड रुकिए, अगर आप कह रहे हैं कि पवन ऑलराउंडर कैसे हुए, पिछले सीजन में 202 रेड पॉइंट थे, 15 टैकल पॉइंट थे, तकरीबन पौना आधा टैकल पॉइंट पर मैच बुरा नहीं होता है एक मेन रेडर के लिए। सीजन 8 में बुल्स के साथ थे 304, अ, सीजन 9 में इनफैक्ट ये टाइटंस के साथ थे, ज़्यादा खेले नहीं थे, इंजर्ड हो गए थे। सीजन 8 बुल्स के साथ 300 plus raid point, 16 tackle point. Season 7 300 plus raid point, 16 tackle point, तो तकरीबन 0.75 टैकल पॉइंट पर मैच पवन सहरावत लाते हैं। एक अंडररेटेड ऑलराउंडर हैं, हम सब इनको रेडर रेडर कहते हैं, पर एक्चुअल में ये ऑलराउंडर हैं। अगर कहीं इनके पास नवीन जैसा, मनिंदर जैसा रेडर हो तो मैं गारंटी देता हूं ये हर दूसरे मैच में राइट कवर खेलेंगे, क्योंकि उनको डिफेंस करना बड़ा पसंद है।
और विजय मलिक तो हैं ही आपके पास, जो एक लेजिट ऑलराउंडर हैं। सीजन 10 यूपी में गए थे, सैंतालीस पॉइंट आए। सीजन 9 दिल्ली में थे, बयासी पॉइंट आए। सीजन 8 दिल्ली के साथ थे, डेढ़ सौ से ज़्यादा पॉइंट आए। बेहतरीन डिफेंडर, डिफेंडर तो हैं ही, बेहतरीन ऑलराउंडर हैं विजय मलिक। फिर अंकित हैं, सीजन 10 जेपीपी में थे, 33 पॉइंट लाए। फिर आपके पास संजीवी हैं, सीजन 10 टाइटंस में ही थे, 41 रेड पॉइंट और 8 टैकल पॉइंट। शंकर गदई हैं, महाराष्ट्र के जो नेशनल्स में कैप्टन रहे हैं, सीजन 10 टाइटंस में 80 रेड और सॉरी 8 रेड और 10 टैकल पॉइंट। सीजन 9 गुजरात में रहे थे, 4 रेड और 21 tackle point. Pro Max Ultra, एक और टीम हमें मिल गई जिसके पास allrounders pro max ultra level के हैं। विजय अनडाउटेडली सबसे बेहतरीन allrounders में से एक, पवन अंडररेटेड ऑलराउंड स्टार हैं। अगली टीम पे आइए, दो बची हैं, यू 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 मुंबा और यूपी योद्धाज। यू मुंबा जफर दानिश हैं, पिछले सीजन में 141 रेड पॉइंट, 7 टैकल पॉइंट और शुभम हैं, तो बहुत ज्यादा इनके पास ऑलराउंडर नहीं है। Pro level bro U Mumba allrounders में। आखिरी टीम यूपी योद्धाज, सचिन और विवेक, बस ये दो खिलाड़ी हैं जो allrounders की कैटेगरी में आए हैं। कोई अनुभव इनके पास नहीं है रेडर्स में, डिफेंडर्स में। इनफैक्ट सुरेंद्र गिल, भरत हुड्डा दोनों ऐसे हैं जो सेकंड मैन से सरप्राइज अटैक करते हैं, एंकल होल्ड कर लेते हैं, पर वो मुख्यतः रेडर हैं। तो यूपी योद्धास भी लेवल प्रो ही दिखता है मुझे रेडर्स में, ऑलराउंडर्स में, माफी चाहता हूं। तो मेरे हिसाब से तेलुगु टाइटंस और पुनेरी पलटन दो ऐसी टीम हैं जिनके allrounders pro max ultra level के हैं। आप लोगों के हिसाब से क्या कोई और टीम है जिसके allrounders pro max ultra level के हैं? अगर मिले तो बताइए और अगले वीडियो की प्रतीक्षा कीजिए जिसमें मैं प्रिडिक्ट करूं, करूंगा, अपनी सोच बताऊंगा कि स्टार्टिंग सेवन बारह की बारह टीम्स की कैसी रहने वाली है। और भी वीडियोस आएंगे, बात करूंगा कुछ खिलाड़ियों से भी, कुछ कोचेस से भी। कोशिश रहेगी मेरी, आपका प्यार बने रहना चाहिए, ये सबसे बड़ी बात है। नमस्कार, जय हिंद।